हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, study smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपको पता होगा IBPS PO के नोटिफिकेशंस आ चुके हैं। तो नोटिफिकेशन आने के बाद सबसे इम्पोर्टेंट बात यही आपके दिमाग में चलती है कि अब अगर देखा जाए तो केवल ज़्यादा से ज़्यादा दो महीने का समय है। इन दो महीनों में आप कैसे प्रिपरेशन करें कि आपका एग्ज़ाम क्रैक हो जाए। ओके, तो आज की इस वीडियो में हम इसी बात पे चर्चा करेंगे कि आपकी Preparation Strategy क्या होनी चाहिए, क्या आपको पढ़ना चाहिए, मतलब आपका syllabus क्या है, और उसके साथ साथ कुछ आपको मैं स्टडी टिप्स दूंगा जिससे आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी हो सके और शुरुआत में ही आप गलतियां ना करें। तो सारी चीज़ों को हम यहाँ पे देखते हैं। चलिए जल्दी से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे बात करता हूँ कि आपके सब्जेक्ट्स क्या हैं जिसकी आपको तैयारी करनी चाहिए। देखिए, बहुत सारे लोग सोचते हैं शुरुआत से कि हमको प्री की तैयारी करनी है। मैं हमेशा कहता हूँ कि आप मेंस की तैयारी करिए, प्री की तैयारी उसके अंदर ही इंक्लूडेड रहती है। ओके, मोर और लेस आप कह सकते हैं इसके साथ ही आपकी हो जाती है। तो आप अगर मेंस की तैयारी करेंगे तो आपके लिए फ़ायदा ये होगा कि आप प्री की तैयारी के बाद अपने आप ही प्रिपेयर रहेंगे मेंस के लिए। आपको फिर अलग से और एफर्ट डालने की जरूरत नहीं, क्योंकि समय बहुत कम बचता है। ओके, तो मेंस की टॉपिक की अगर बात करें तो मेंस में आता क्या है, ये चार सब्जेक्ट्स हैं। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, या फिर आप कह सकते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड नहीं आता, डेटा इंटरप्रिटेशन और Data Sufficiency जो टॉपिक है वो आपका आता है, वो इसी के अंतर्गत ही होता है। ओके, फिर है रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड, दूसरा टॉपिक है। तीसरा है इंग्लिश लैंग्वेज और चौथा है general economic and banking awareness. ये चार टॉपिक्स आपके हैं जिसकी तैयारी आपको करना है इन दो महीनों में। ओके, तो ये चार सब्जेक्ट्स हैं जो आपके मेंस के टॉपिक के हैं। अगर इसमें हम बात करें प्री की तो प्री में ये तीन आते हैं। ओके, इसमें कंप्यूटर एप्टीट्यूड नहीं आता है। ये तीन प्री के टॉपिक्स हैं। ओके, तो अगर आप देखिए इस प्री में भी बड़ा, मतलब प्री और मेंस के टॉपिक्स में भी थोड़ा सा अंतर है। जैसे प्री में आपका कंप्यूटर एप्टीट्यूड नहीं आएगा, मेंस में आएगा। यहाँ पे प्री में क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं, मेंस में आप जाएंगे डेटा इंटरप्रिटेशन और सफिशिएंसी के ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं। वो भी मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। तो तैयारी आपको मेंस की करनी है। जब आप मेंस की तैयारी करेंगे तो प्री की तैयारी उसी में इंक्लूडेड रहेगी। ओके, ये शुरुआत की बात है। तो आप तैयारी शुरू करें, उससे पहले कुछ चीज़ें हैं जो आपको फॉलो करनी चाहिए, जो मैंने अपने कई सारे वीडियोस में आपको बताया हुआ है। वो चीज़ें क्या हैं? वो चीज़ें ये हैं, सबसे पहले तो आप किसी के भी टाइम टेबल को फॉलो मत करिए। ओके, ना तो मतलब कोई अगर बता रहा है, आपका बड़ा भाई है या आपका दोस्त है, कोई भी है, आप उसके टाइम टेबल को फॉलो मत करिए, क्योंकि हर एक इंसान डिफरेंट होता है, उसकी परिस्थितियाँ डिफरेंट होती हैं, उसके पढ़ने का तरीका डिफरेंट होता है, उसकी वीकनेस और उसका जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट हो डिफरेंट डिफरेंट होता है। तो आप अपने अनुसार टाइम टेबल को तैयार करें कि कब आप सहज महसूस कर रहे हैं पढ़ने में, कब आपके लिए ज़्यादा अच्छा है, कंसंट्रेशन आपका ज़्यादा बन रहा है, चाहे वो दिन में हो, चाहे रात में हो, चाहे सुबह हो। ज़रूरी नहीं कि आप सुबह उठ के पढ़ें तभी आपका हो पाएगा, ऐसा नहीं है। आपका जब यहाँ पे टाइम अच्छा यूटिलाइज हो पाए, आप वैसा टाइम टेबल बनाइए और आपको कौन से टॉपिक के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है उसको लेकर के आप टाइम टेबल बनाइए। आपका दोस्त है, आपके साथ ही रह रहा है, मान लीजिए वो छः घंटे मैथ पढ़ रहा है तो हो सकता है उसकी मैथ बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो, ओके, आपकी मैथ उतनी ज़्यादा कमज़ोर नहीं है, आपकी इंग्लिश ज़्यादा कमज़ोर है, तो आप मैथ को उतना टाइम मत दीजिए, आप इंग्लिश पे ज़्यादा टाइम दीजिए, क्योंकि आपको हर एक सेक्शन पास करना है। ध्यान रखिए, हर एक सेक्शन पास करना है, सेक्शनल कट ऑफ यहाँ पे होगा। तो आपको अपने अनुसार टाइम टेबल बनाना चाहिए, किसी के टाइम टेबल को फॉलो मत करिए। कौन कितने घंटे पढ़ेगा, कितने बजे उठेगा, कितने बजे सोएगा, सबको अपने अनुसार करने दीजिए। आपको ये खुद से करना चाहिए। अगर आप इस पर डिपेंडेंट हैं कि कोई आपको बताए कि टाइम टेबल क्या होना चाहिए, कैसे बनाना चाहिए, मतलब आपके अंदर कमजोरी है, ओके, और आप इस कमजोरी को दूर करिए, वरना फिर सफलता जल्दी हाथ नहीं लगेगी। दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि आप केवल पढ़ते ही मत रहिए, रिवीजन करिए। रिवीजन मस्ट है। बहुत सारे लोग होते हैं जो टॉपिक बाय टॉपिक बस पढ़ते जाते हैं, पढ़ते जाते हैं, पिछला क्या पढ़ा है उनको कुछ पता नहीं होता है, आगे पढ़ते जाते हैं, पीछे का भूलता रहता है, आगे पढ़ते रहेंगे, पीछे का सब कुछ भूला रहेगा। जैसे उनका पूरा टॉपिक खत्म होगा वो देखेंगे पीछे का जो पढ़ा है कुछ याद ही नहीं है। इसलिए आप रिवीजन करिए। आप रिवीजन कैसे कर सकते हैं कि आपने एक दिन में क्या पढ़ा है, उस सोने से पहले आपने दिन भर में क्या पढ़ा है उसको एक बार रिवाइज़ करिए, ओके। इसके बाद आप दूसरा रिवीजन कर सकते हैं कि आपने पूरे हफ्ते में क्या पढ़ा है, ओके, पूरे हफ्ते में आपने क्या पढ़ा है वो रिवाइज़ कर लीजिए। एक दिन संडे का समय निकाल लीजिए कि संडे को मुझे केवल रिवीजन करना है कि मैंने पूरे हफ्ते क्या पढ़ा है। इसके बाद आप महीने में या पंद्रह दिन में एक दिन निकालिए, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप ये देखिए कि उस एक महीने में आपने क्या क्या पढ़ा है, एक सरसरी निगाह जरूर डालिए। तो इससे होगा क्या कि आप पर डे आप रिवीजन कर रहे हैं, आपको ये पता चल रहा है कि आपने दिन भर में क्या पढ़ा है, वो रिवाइज करते रहते हैं, दिमाग में चीज़ें बनी रहेंगी। फिर आप वीकली रिवीजन करेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि एक हफ्ते में जो आपने पढ़ा है उसमें से कितना पार्ट आपको अभी आ रहा है और कितने पार्ट में आप कमज़ोर हैं या फिर अभी फिर से आपको समझना है, तो आप फिर से उस पर ध्यान देंगे। और मंथली जब रिवीजन करेंगे तो आपको ये समझ में आएगा पूरे महीने में जो आपने इतनी पढ़ाई करी है अच्छे से उसका क्या रिजल्ट निकल रहा है, कितना टॉपिक आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है, किस पे और मेहनत करनी है। और रिवीजन करते रहने से क्या होगा कि बहुत सारी चीज़ें आपकी आसान हो जाएंगी, दिमाग में बैठी रहेंगी, आपको ये टेंशन नहीं होगी कि अब फिर से मैंने इतना सारा पढ़ लिया है, अभी कुछ याद नहीं है, कैसे करेंगे, ओके। और इकट्ठा अगर रिवीजन करेंगे, केवल एक महीने में बैठ के एक साथ रिवीजन अगर करेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा रिवीजन करने के लिए, फिर उसमें आपका समय ज़्यादा लगेगा और इस रिवीजन का उतना फ़ायदा नहीं मिलेगा जितना इस रिवीजन का आपको मिलने वाला है, ओके। फिर यहाँ पे बात है कि स्टडी करिए कम से कम दस घंटे। अब ये मैंने स्टार इसलिए लगाया क्योंकि डिपेंड करता है कि आपकी स्टडी कौन से फेज़ में है। आप अगर न्यू स्टूडेंट हैं, न्यू कमर हैं, अभी अभी अपने तैयारी शुरू करी है, दो तीन महीने हुए हैं तैयारी के, तो मैं कहूँगा थोड़ा सा और टाइम अपने अपने लिए डिवोट करिए पढ़ने के लिए। आप कई बार से तैयारी कर रहे हैं और आपको अच्छा खासा नॉलेज है, बस कहीं एक नंबर या आधे नंबर से आपका रुक जा रहा है, तो आप ये प्रयास करिए कि 10 घंटे जो आपको मिल रहे हैं उसमें रिवीजन का आप ज़्यादा प्रयास करिए, जो नया टॉपिक है उसको पढ़िए, लेकिन रिवीजन पे आप ज़्यादा ध्यान दीजिए। ओके, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर, आपकी एक्टिविटी कैसी, आप वर्किंग है या फिर आप केवल तैयारी कर रहे हैं, ये डिपेंड करता है। लेकिन यहाँ पे मेरे 10 घंटे कहने का मतलब ये है कि आपको जितना मैक्सिमम टाइम मिले पढ़ने का उतना आप मैक्सिमम टाइम डिवोट करिए। 10 घंटे नहीं तो अगर आपको 14 घंटे मिल रहे हैं, 14 घंटे पढ़ सकते हैं। ओके, इसमें एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि पढ़ते हुए आपको ब्रेक लेना भी ज़रूरी है। अगर आपने ब्रेक नहीं लिया पढ़ते हुए तो होगा क्या कि आप लगातार नहीं पढ़ सकते। हमारा दिमाग लगातार चीज़ों को नहीं याद रख सकता। आप भले ही पढ़ने बैठे हैं सुबह छः बजे से बारह बजे तक छः घंटे लगातार पढ़ें, ठीक है, आपकी कैपेसिटी आप पढ़ सकते हैं, लेकिन ये छः घंटे उतनी अच्छे से यूटिलाइज नहीं हो पाए, आपके दिमाग में उतनी चीज़ें गई नहीं। तो आप क्या कर सकते हैं, आप 45 मिनट से 50 या एक घंटे के बीच में एक गैप रखिए। ओके, कि आप इस 45 मिनट और एक घंटे के बीच में थोड़ा सा 5 मिनट या 10 मिनट आप टहल लीजिए, 5 मिनट 10 मिनट दोस्तों से बात कर लीजिए, जिससे आपका आपकी जो पढ़ाई है और आपका दिमाग है वो दोनों 5-10 मिनट के लिए अलग हो सकें, जिससे आपने जो पढ़ा है वो आपका दिमाग अच्छी तरीके से उस पर पकड़ जमा सके। वरना होगा क्या कि आप पढ़ते रहेंगे और कुछ याद नहीं रहेगा। तो ब्रेक ज़रूरी है। अगर आप ब्रेक नहीं लेते हैं अपनी पढ़ाई में, लगातार नहीं पढ़ना है आपको, बीच बीच में आप ब्रेक ज़रूर लीजिए पढ़ते हुए। ओके, फिर चौथी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, self assessment is the key. अगर आप अपने आप को परख नहीं रहे हैं कि आपने क्या पढ़ा है, उसमें से कितना आ रहा है, आप कौन से टॉपिक अभी आपके कमज़ोर हैं उस पर आपको ध्यान देना है। सिर्फ इसलिए आप अपने आप को नहीं परख रहे हैं कि आपको डर लग रहा है कहीं मैं अगर टेस्ट दूं या फिर खुद कोई मुझसे कोई सवाल पूछे मुझे नहीं आएगा तो क्या होगा। तो अगर आप ऐसे डर रहे हैं मतलब अपने आप को धोखा दे रहे हैं। आपको सेल्फ असेसमेंट करते रहना चाहिए। आप ग्रुप में बैठ सकते हैं अपने चार पांच दोस्तों के साथ, आप कहिए एक दूसरे से क्वेश्चन पूछिए किसको कितना आ रहा है, आपको कौन सा टॉपिक आ रहा है, कौन सा टॉपिक नहीं आ रहा है। फिर वहाँ पे बताइए भी जिसको जो टॉपिक नहीं आ रहा है। तो उससे होगा क्या कि आपका सेल्फ असेसमेंट होगा, आपको पता चलेगा आपका कौन सा एरिया स्ट्रांग है, कौन सा एरिया वीक है, कहाँ पे भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। इसके कई सारे आपके तरीके हो सकते हैं। आप खुद से भी अपना टेस्ट तैयार कर सकते हैं, अपने दोस्त से तैयार करवा सकते हैं, आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं, ग्रुप में आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। कई सारे तरीके हैं, केवल एक तरीका नहीं, लेकिन करिए ज़रूर सेल्फ असेसमेंट। तो तैयारी शुरू करिए, इससे पहले ये जो चार चीज़ें हैं इनको ध्यान से समझ लीजिए। अगर ये जो सही रास्ता है आपने नहीं पकड़ा तो आप तैयारी बहुत कर लीजिए, पंद्रह पंद्रह बीस बीस घंटे भी पढ़ लीजिए, लेकिन अगर आप किसी और के तरीके से पढ़ रहे हैं, किसी और का टाइम टेबल पढ़ रहे हैं, या फिर आप जो पढ़ रहे हैं वो एग्ज़ाम में आ ही नहीं रहा है, रेलेवेंट नहीं है, या फिर जो आप पढ़ रहे हैं उसके बीच में कोई ब्रेक नहीं है, आप पढ़ते जा रहे हैं भूलते जा रहे हैं, कोई फ़ायदा नहीं है उसका। ओके, तो इन चार चीज़ों को तो गांठ बांध लीजिए कि आपको ये फॉलो करनी ही करनी है। ओके, अब हम आते हैं अपने इस जो सब्जेक्ट्स हैं उन पर, किसमें से कितना क्वेश्चन आता है, क्या क्या टॉपिक्स हैं जो आपके एग्ज़ाम्स में आते हैं, कहाँ से आपके क्वेश्चंस ज़्यादा निकलते हैं, सारी चीज़ें।
सबसे पहले हम बात करते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की। तो यहाँ पे आपके जो टॉपिक्स हैं, नंबर सीरीज है, नंबर सीरीज में के क्वेश्चंस आते हैं पाँच नंबर के, प्री प्री में आता है, ओके, मेंस में भी आ सकता है आपका नंबर सीरीज, पाँच नंबर के क्वेश्चंस आते हैं। और ये जो नंबर सीरीज होते हैं ये मिसिंग भी हो सकती है, ओके, या फिर रॉन्ग नंबर सीरीज भी हो सकती है, दोनों में से कोई भी हो सकता है। आपको अच्छे से तैयारी करनी है, ओके। बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता, एक आध क्वेश्चन ऐसा हो जाएगा ये बहुत ज़्यादा टफ हो जाएगा, वरना इतना ज़्यादा टफ नहीं होता है। फिर दूसरे नंबर पे है क्वाड्रेटिक क्वेश्चंस, ये भी आपके पाँच नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, आप आसानी से कर सकते हैं। मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं, आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप बिना डरे कितना भी बड़ा हो, कितना लेंदी कैलकुलेशन हो, आप आसानी से इसको कर सकते हैं, ओके। फिर तीसरा पॉइंट है सिंप्लीफिकेशन और अप्रॉक्सीमेशंस का। सिंप्लीफिकेशन और अप्रॉक्सीमेशन से भी आपके पाँच छः नंबर के क्वेश्चन आते हैं। डिपेंड करता है आपका एग्जाम कौन सा है। अगर आप आर आर बी पी ओ या क्लर्क की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे दस से पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं या फिर जाते ही हैं दस नंबर के तो कम से कम। तो आप अच्छे से इसकी तैयारी करिए। और मैं तो कहता हूँ सिंप्लीफिकेशन अप्रॉक्सीमेशन ज़्यादा से ज़्यादा इसलिए सॉल्व करिए क्योंकि इसको सॉल्व करने से जो आपकी कैलकुलेशन स्पीड है वो बहुत अच्छी हो जाती है। कैलकुलेशन स्पीड बहुत अच्छी होती है तो आप कोई भी क्वेश्चन कर रहे हैं, डेटा इंटरप्रिटेशन का कर रहे हैं, अर्थमेटिक का कर रहे हैं, हर जगह आखिरी में कैलकुलेशन ही करना पड़ता है। अगर कैलकुलेशन स्पीड आपकी अच्छी है तो आप वहाँ पे बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। तो इसकी प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करिए, ओके, क्योंकि ये सिर्फ पाँच या दस या पंद्रह नंबर में पूछा नहीं जाता है, ये आपके और जगह भी काम आता है, ओके। फिर तीसरा जो यहाँ तीसरा हो गया, चौथा जो है वो है डेटा इंटरप्रिटेशन। डेटा इंटरप्रिटेशन का जो टॉपिक है ये अब पहले की तुलना में थोड़ा सा डिफरेंट हो चुका है। कैसे डिफरेंट हो चुका है कि अगर आप पिछले बार का एग्ज़ाम देखें तो डेटा इंटरप्रिटेशन और Data Sufficiency से आ, मेरे ख्याल से तीस तीस से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए थे। टोटल मेंस में पैंतीस क्वेश्चंस होते हैं, तीस से ज़्यादा क्वेश्चन केवल इन्हीं दो टॉपिक से पूछे गए थे। आप कहेंगे ऐसा कैसे हुआ? क्योंकि इसी डेटा इंटरप्रिटेशन में अर्थमेटिक के जो टॉपिक्स हैं इनको मिला करके बनाया था। अब जो भी डेटा इंटरप्रिटेशन आता है वो सिर्फ सीधा सीधा नहीं होता है। जो सीधा डेटा इंटरप्रिटेशन होता है, जैसे हम अभी तक सॉल्व करते हैं कि कोई कंपनी है या फिर किसी के शेड्यूल है या फिर आ, किसी स्कूल की बात हो रही है, किसी स्टेट की बात हो रही है, वो सब जो क्वेश्चन हैं वो ज़्यादातर प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं। अगर हम मेंस की बात करें तो जो अर्थमेटिक के टॉपिक्स हैं उनको मिला करके डेटा इंटरप्रिटेशन और Data Sufficiency के क्वेश्चंस बनते हैं, ओके, ध्यान रखिएगा। डेटा इंटरप्रिटेशन पिछली बार आप देखेंगे तो टाइम एंड वर्क से पूछा गया था, प्रोबेबिलिटी से पूछा गया था डेटा इंटरप्रिटेशन का क्वेश्चन, परसेंटेज से क्वेश्चन आया था, प्रॉफिट एंड लॉस से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बोट एंड स्ट्रीम के जो टॉपिक्स हैं वहाँ से आपके आते हैं, ट्रेन का जो टॉपिक है ट्रेन वाले जो क्वेश्चंस होते हैं वहाँ से आते हैं। तो जो भी यहाँ पे एस आई सी आई की बात करिए, जो भी अर्थमेटिक का पार्ट है, आप बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि अब अगर आप ऐसे देखेंगे, आप एनालिसिस अगर देखेंगे तो आपको ये देखने को मिलेगा कि डेटा इंटरप्रिटेशन आया था तीस से ज़्यादा नंबर का, तो आप कहेंगे अर्थमेटिक पढ़ने की जरूरत क्या है, ओके, बहुत सारे लोग ऐसे ही सोचेंगे। तो ये तो एक सतही आप नज़र की ओर रख रहे हैं, अर्थमेटिक पढ़ने की क्या ज़रूरत है।
अर्थमेटिक के जो क्वेश्चंस हैं वो 10 से 15 नंबर के प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। प्री में पूछे जाते हैं 10 से 15 नंबर के सीधे सीधे क्वेश्चन जैसे हम अर्थमेटिक के पढ़ते हैं। डेटा इंटरप्रिटेशन के 5 से 10 नंबर के क्वेश्चंस, कम से कम 10 नंबर के क्वेश्चंस तो रहते ही हैं। Data Sufficiency के अगर क्वेश्चंस आए मेंस में तो ठीक है, वरना मेन ये प्री में आए तो ठीक है, वरना मेंस में ही आते हैं। ओके, लेकिन अर्थमेटिक का जो टॉपिक है केवल प्रीलिम्स तक ही वैलिड नहीं है, अर्थमेटिक के टॉपिक्स पे ही डेटा इंटरप्रिटेशन अब बनता है। तो जो लोग ये सोचेंगे कि मेंस में आता नहीं तो क्यों पढ़ना, तो उनकी बहुत बड़ी गलती होगी। ओके, क्योंकि डेटा इंटरप्रिटेशन का जो टॉपिक है वो अर्थमेटिक से अब कनेक्टेड है। आपने अगर अर्थमेटिक छोड़ा तो आप टाइम एंड वर्क अगर नहीं पढ़ा है, डेटा इंटरप्रिटेशन आ गया 5 नंबर का, आप नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ पे कॉन्सेप्ट यूज होगा। प्रोबेबिलिटी आपको नहीं आती है तो आप नहीं कर सकते, 5 नंबर वो भी छूट जाएगा। तो करते करते आप देखेंगे क्या, ज़्यादा से ज़्यादा आपको मेंस में नंबर सीरीज मिल जाएगी 2-3 नंबर की। ओके, हो सकता है सिंप्लीफिकेशन दे ना भी दे, कोई ज़रूरत नहीं है, क्वाड्रेटिक क्वेश्चन हो भी सकता है ना आए। ओके, लेकिन जो डेटा इंटरप्रिटेशन है वो मैक्सिमम नंबर का पूछा जाएगा अर्थमेटिक के टॉपिक से लगा हुआ। तो कैसे तैयारी करनी है आपको, अर्थमेटिक के जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको अच्छे से समझिए। ओके, उसके बाद आप जो डेटा इंटरप्रिटेशन के क्वेश्चंस पूछे गए हैं अर्थमेटिक के ऊपर उनको देखिए कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। यहाँ पे केसलेट्स भी पूछे जाते हैं, बार डायग्राम भी है, पाई चार्ट भी है, मिसिंग डीआई भी है, सब तरह के क्वेश्चंस बनते हैं अर्थमेटिक के टॉपिक्स को लेकर के। ओके, कई सारे वीडियोस मैंने इसके बना रखे हैं, आप अगर सिंपल सर्च ही मारेंगे time and work data interpretation study smart तो आपको मिल जाएंगे वो सारे जो वीडियोस मैंने बना रखे हैं पिछले एग्जाम्स में जो पूछे गए हैं, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो ऐसे आप सर्च कर सकते हैं, आपको पता चल जाए कैसे क्वेश्चंस बन रहे हैं। ओके, तो आपको तैयारी कैसे करनी है। प्रीलिम्स के अगर टॉपिक्स देखिए तो आपका नंबर सीरीज आता है प्री में, क्वाड्रेटिक क्वेश्चन आता है प्री में, सिंप्लीफिकेशन आएगा प्री में, डेटा इंटरप्रिटेशन आएगा प्री में और अर्थमेटिक आएगा प्री में। पाँच पाँच नंबर के ये दोनों रहेंगे। 5 नंबर का अगर सिंप्लीफिकेशन आया तो ये रहेगा, 10 नंबर का कम से कम ये रहेगा। अर्थमेटिक के बाकी के जो क्वेश्चंस बचेंगे वो अर्थमेटिक के आपके होते हैं। ओके, लेकिन अगर मेंस की बात करें तो मेंस में आपका जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो क्या है, वो है डेटा इंटरप्रिटेशन और अर्थमेटिक। ये दोनों मेंस के टॉपिक हैं, आपने दोनों को सही से अच्छे से पढ़ना है। और Data Sufficiency, ओके, अगर इन तीनों को आपने अच्छे से नहीं पढ़ा तो आपका एग्ज़ाम जो है वो क्रैक नहीं हो सकता। ओके, तो अच्छे से आपको तैयारी करनी है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड या फिर डेटा इंटरप्रिटेशन या एनालिसिस की अगर बात करें तो उसके बारे में मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। ओके, समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से क्या आपको पढ़ना है प्री के लिए, मेंस के लिए। इसीलिए आप अगर मेंस की तैयारी करेंगे तो सारे टॉपिक्स आपके आ जाएंगे। जब सारे टॉपिक्स आ जाएंगे तो प्री का भी कवर हो गया, मेंस का भी कवर हो गया, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड की, रीजनिंग एबिलिटी आपका प्री में पूछा जाता है, तो इसमें टॉपिक्स क्या क्या हैं आपका। इनइक्वलिटी आता है 5 नंबर का, Syllogism, coding decoding, मशीन इनपुट आउटपुट आ जाएगा, अल्फ़ाबेट सीरीज है, ये सब पाँच पाँच नंबर के जो सेट्स क्वेश्चंस के हैं ये आपके पूछे जाते हैं। ओके, ये पाँच पाँच नंबर के। अब इसमें होता क्या है कि हो सकता है कि अगर आप शिफ्ट वन में हैं, आपने एग्ज़ाम दिया प्रीलिम्स का, शिफ्ट वन में गए, तो हो सकता है इनइक्वलिटी, सिलॉजिज्म और मशीन इनपुट आउटपुट आ जाए, Coding Decoding ना आए, ये तीन आ सकते हैं। शिफ्ट टू में क्या हो सकता है कि उसमें सिलॉजिज्म आए ही ना, इनइक्वलिटी आ जाए, मशीन इनपुट आउटपुट और अल्फ़ाबेट सीरीज आ जाए, ऐसे ही होता है। तो आप अगर एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आप इसमें चूज़ मत करिए कि आपको इनइक्वलिटी नहीं पढ़ना, Coding Decoding नहीं पढ़ना, क्योंकि आता नहीं। एक शिफ्ट में नहीं आया था तो हो सकता है दूसरे शिफ्ट में आ जाए। ओके, तो इसलिए आपको पढ़ना है, ये सारे टॉपिक्स हैं। ओके, इनको आपको कट डाउन नहीं करना है कि इसमें से क्या नहीं पढ़ना। इनइक्वलिटी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सिंपल प्रीव्यू में तो सिंपल जो क्वेश्चंस होते हैं वो होते हैं। मेंस की बात करें तो इसी में कोडेड जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपके पूछे जाते हैं। सिलोजिज्म में आपका न्यू एंड ओल्ड पैटर्न दोनों आपका पूछा जाता है। आप ये नहीं कह सकते कि सिर्फ न्यू पैटर्न ही पूछा जा रहा है, ओल्ड पैटर्न नहीं पूछा जा रहा है, ये गलत धारणा है। यही बात Coding और Decoding के लिए लागू होती है कि न्यू एंड ओल्ड दोनों पैटर्न आपको पढ़ के चलना है, दोनों तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आपके में न्यू आया तो किसी में ओल्ड नहीं आएगा, हो सकता है किसी में ओल्ड आ जाए, आपके में न्यू आया, एक आप पढ़े रहेंगे दूसरे का आइडिया ही नहीं है आपको, तो कैसे करेंगे, नहीं कर पाएंगे। मशीन इनपुट आउटपुट आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कई तरह के अब नए नए क्वेश्चंस के निकल के आ रहे हैं, मैंने आपको कई सारे क्वेश्चंस दिए भी हैं। और अल्फ़ाबेट सीरीज के क्वेश्चंस, खास तौर पे अगर आप R R B P O clerk की तैयारी कर रहे हैं तो अल्फ़ाबेट सीरीज के क्वेश्चंस मस्ट हैं आपके पाँच नंबर में आना। ओके, इसके अलावा बचता है डिस्टेंस एंड डायरेक्शन, इसके जो क्वेश्चंस हैं प्री में पूछे जाते हैं और मेंस में आजकल एक नया इसका कोडेड फॉर्म चल रहा है जिसके ऊपर मैंने अभी हाल ही में एक वीडियो दिया था, इसके क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे तीन से चार नंबर के। सिटिंग अरेंजमेंट की बात किया जाए तो यहाँ से भी आपके क्वेश्चंस आते हैं। इसमें आपका सर्कुलर सिटिंग रहता है। ओके, इसके बाद जो रेक्टेंगल सिटिंग, ये सर्कुलर हो गया, इसके बाद आपकी रेक्टेंगल सिटिंग भी रहती है। मेंस की बात करें तो कई बार इसमें डबल क्वेश्चंस होते हैं कि इसमें एक रेक्टेंगल अंदर रहेगा, एक रेक्टेंगल बाहर रहेगा, इस तरह का रहेगा। कई बार इसको हेक्सागन के रूप में भी आपका पूछा जाता है, पेंटागन के रूप में भी पूछा जाता है, मतलब दो फिगर्स को मिला करके, मान लीजिए आपका ये पेंटागन बन गया, इसके अंदर एक स्क्वायर टेबल ऐसे फिट कर दी गई, इस तरह के क्वेश्चंस आपके आते हैं। मेंस की बात कर रहा हूँ, प्री में तो सिंपल ही आएगा आपका, या आपका सर्कुलर आ जाएगा या फिर रेक्टेंगल आपका क्वेश्चन आ जाएगा, इन एंड आउट करके पूछा जाएगा। ओके, फिर बात करें अगर हम पजल्स की, तो पजल्स आपके काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आते हैं। एक तो आपका जो मंथ अरेंजमेंट होता है, जिसमें कहा जाता है ना कि मान लीजिए दस लोग हैं, बारह लोग हैं, वो किसी अलग अलग महीने में पैदा हुए हैं, लेकिन उनकी तारीख है बारह या बाईस तारीख को, या फिर वो किसी कॉन्फ्रेंस में भाग ले रहे हैं, या फिर उनको कहीं जाना है, तो इस तरह का जो मंथ अरेंजमेंट आता है, मंथ बेस्ड जो पजल आती है वो आती है। बॉक्स बेस्ड पजल आती है, ओके, बॉक्स के ऊपर आधारित रहती है। ब्लड रिलेशन के ऊपर आधारित रहती है, ब्लड रिलेशन और सिटिंग अरेंजमेंट को लेकर के रहती है। कुछ अरेंजमेंट पजल रहती हैं जिसमें अरेंजमेंट आपको करना रहता है कि मान लीजिए कुछ लोग हैं जिनको कुछ पसंद है। इसी के साथ साथ यहाँ पे जो फ्लोर अरेंजमेंट है वहाँ से भी क्वेश्चन आपके आते हैं। इस तरह के पजल्स के कई सारे टाइप्स हैं जिसके क्वेश्चंस आते हैं। और ध्यान रखिए, अगर आप बात करेंगे यहाँ पे प्री की चाहे मेंस की, तो ज़्यादातर संख्या में पजल्स आपकी पूछी जाती हैं। ओके, तो रीजनिंग और कंप्यूटर एप्टीट्यूड के जो क्वेश्चंस होते हैं वो टोटल यहाँ पे 45 क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। ओके, अब अगर ये 45 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो इसमें ज़्यादातर संख्या में, अगर मेंस की बात कर रहा हूँ मैं, तो 25 प्लस जो क्वेश्चंस होते हैं वो पजल्स के ऊपर आधारित होते हैं। पजल्स या सिटिंग अरेंजमेंट कह लीजिए, इनके ऊपर आधारित होते हैं। तो आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है पजल्स की। डरिए नहीं कि पजल आ जाएगी तो हमको करना नहीं है, पजल आ जाएगी तो करना है। ओके, अगर आप प्रैक्टिस पहले से करके रखते हैं तो बहुत सारी पजल्स मैंने आपको दी हुई है और दे ही रहा हूँ, आगे और भी दूंगा, तो आप अपने आपको तैयार करिए पजल्स को सॉल्व करने के लिए। डिफरेंट डिफरेंट जो क्वेश्चंस हैं मैं आपके लिए प्रोवाइड करूंगा, आप उसको भी सॉल्व करके देखिए कि कैसे उसको सॉल्व किया जाता है। Order and Ranking की बात की जाए तो एक से दो नंबर के क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। एक बाइनरी लॉजिक होता है जो कंप्यूटर एप्टीट्यूड का पार्ट है, इसके ऊपर मैंने क्वेश्चंस बना रखे हैं। यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, मेंस में आते हैं, प्री में तो नहीं आता, मेंस में आते हैं। ओके, ये मेन मेंस का ही टॉपिक है। फिर हम बात करें लॉजिकल रीजनिंग की, जो कि बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ये मेंस का ही टॉपिक है, प्री में नहीं आता है। लॉजिकल रीजनिंग से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। ओके, अगर आप बात करिए कोडेड इनइक्वलिटी, यहाँ पे इनइक्वलिटी सिलॉजिज्म में, ये सब मेंस में उतना नहीं आएगा, ध्यान रखिए। ये ज़्यादातर जो प्रीलिम्स के टॉपिक्स हैं, मैं ज़्यादातर इसलिए कह रहा हूँ मेंस में पूछे जा सकते हैं, लेकिन हो सकता है मेंस में इनमें से कोई एक ही आए, लेकिन प्रीलिम्स में तो ये कई सारे आ सकते हैं। तो आप अगर इस पूरे टॉपिक को लेकर के चलेंगे तो मेंस और प्री की तैयारी आपकी साथ साथ में होगी, क्योंकि मेंस में कौन सा आएगा इनमें से आपको नहीं पता है। आप ये सोचिए कि इसमें Syllogism नहीं आएगा मेंस में, ज़रूरी नहीं आ जाए। ओके, तो हो सकता है इनमें से कोई एक ही आए। ज़्यादातर क्वेश्चंस पजल, सिटिंग अरेंजमेंट और लॉजिकल रीजनिंग, बाइनरी लॉजिक, इन्हीं सबको लेकर के रहते हैं। ब्लड रिलेशंस के क्वेश्चंस आ सकते हैं एक से दो नंबर के, या फिर इसको मिक्स कर दिया जाता है पजल्स में। ओके, इसके अलावा मिसलेनियस कुछ और टॉपिक्स बचते हैं, जो छोटे मोटे एक दो क्वेश्चंस आते हैं कि अगर एक यहाँ पे सेंटेंस दिया गया या एक वर्ड दिया गया है, उसके बीच में कितने उतने ही वर्ड हैं जितने अल्फ़ाबेट में होते हैं, इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं। या फिर एक एक जो आपके कोडेड फॉर्म में आपको लिख के दे दिया जाएगा कि इसको इस तरीके से लिखा जाता है, तो इसके लिए दूसरा जो अगर वर्ड दिया जाएगा उसको क्या लिखा जाएगा, उसका कोड क्या होगा, इस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं आपके दो से तीन नंबर में। ओके, लेकिन जो ज़्यादा आपका फोकस रहेगा वो पजल्स पे, सेटिंग अरेंजमेंट पे, लॉजिकल रीजनिंग पे, जो कि मैं कहता हूँ काफ़ी आसान होती है। अगर आपको पता है इसको कैसे सॉल्व करना है, ये कोई आपको सिखा नहीं सकता है, डेवलप नहीं कर सकता है। ये आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड पे डिपेंड करता है कि आप कितना आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड एग्जाम में है। इसके ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं, पूरी एक प्लेलिस्ट बना रखी है हर एक टॉपिक की, आपने नहीं देखी है तो इसका मैं लिंक दे दूंगा कॉर्नर में, आप ज़रूर देखिएगा। ओके, बाकी सारे वीडियोज़ भी मैं आपको देता रहूँगा। तो आपको ये सारे टॉपिक्स तैयार करने हैं अगर आपको रीजनिंग की अच्छे से तैयारी करनी है, अच्छे नंबर लाने हैं, क्योंकि रीजनिंग का मेंस में एक एक क्वेश्चन 1.3 थ्री मार्क्स का होता है, ध्यान रखिएगा। इसी तरह अगर हम मैं यहाँ पे पीछे आ जाऊँ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में, तो यहाँ पे 1.7 नंबर का एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन का 1.7 मार्क्स मिलेगा। मेंस की बात कर रहा हूँ मैं, प्री में तो ठीक है एक एक नंबर के ही है। और आपका जो काउंटिंग होती है फिर मेरिट लिस्ट बनती है, मेंस के नंबर और इंटरव्यू के आधार बनती है। तो अगर आप क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में अच्छा परफॉर्म करें, Reasoning में अच्छा परफॉर्म करेंगे, तो आपके नंबर भी उतने ही ज़्यादा अच्छे होंगे। ओके, अगला जो सेक्शन है वो है इंग्लिश लैंग्वेज का, जिससे बहुत सारे बहुत ज़्यादा लोग घबराते भी हैं। अब इंग्लिश लैंग्वेज की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे पूछा क्या जाता है, इंग्लिश लैंग्वेज अगर हम पूरा देखें तो वो आपका बेस्ड होता है वोकेबलरी पे। ओके, वोकैब अगर आपके अच्छे से तैयार है तो आप इंग्लिश लैंग्वेज को काफ़ी अच्छे से कर सकते हैं। और जो दूसरा पार्ट है वो है इसका पार्ट ऑफ स्पीच। ये दो टॉपिक आपको बहुत अच्छे से तैयार करने हैं अगर आपको इंग्लिश लैंग्वेज का सेक्शन निकालना है अच्छे नंबर से। ओके, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आता है, इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको एडिटोरियल्स पढ़ने हैं। ओके, एडिटोरियल्स अगर आप पढ़ेंगे इंग्लिश न्यूज़पेपर्स के तो आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को बहुत अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि पढ़ने की जो स्पीड है और समझने की स्पीड है आपकी बहुत अच्छी रहेगी। जो लोग न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं, इंग्लिश में कंटेंट नहीं पढ़ते हैं, उनके लिए टफ टफ होता है, क्योंकि उनको एक एक लाइन पढ़ के समझने में बहुत टाइम लगता है। ओके, अब ऐसे क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं जिनको आप क्वेश्चन देखिए और उसका आंसर यहीं पे लिखा रहेगा, आप उसको मार्क कर सकते हैं, अच्छा ये यहाँ से यहाँ तक इसका आंसर है, आप टिक कर लीजिए। नहीं, अब आपसे जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो आपको पैराग्राफ दिया जाता है, पैराग्राफ के ऊपर आधारित क्वेश्चंस रहते हैं। जब तक आप पैराग्राफ को समझेंगे नहीं, आप क्वेश्चन का आंसर नहीं कर सकते हैं। ओके, तो आपको पढ़ने और पढ़ के समझने की जो स्पीड है उसको इम्प्रूव करना हो, उसके लिए आप एडिटोरियल पढ़ना शुरू करिए। 10 से 12 नंबर के ये क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। ओके, प्री और मेंस दोनों में ही आता है ये रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। फिर आता है सेंटेंस रीअरेंजमेंट या फिर पैराजम्बल आप कह सकते हैं। इसमें आपका क्या होता है कि यहाँ पैराजम्बल तो आप जानते ही हैं क्या होता है, इसमें आपको रीअरेंजमेंट करना रहता है सेंटेंसेस का। ये 5 से 10 नंबर के क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। फिर एरर डिटेक्शन और एरर करेक्शन के क्वेश्चंस आते हैं, इसके अलग अलग फॉर्म होते हैं। ओके, एरर कर मतलब आपको देखना है कि एक सेंटेंस आपका दिया गया उसमें कौन से पार्ट में एरर है, तो वो आप बता दीजिए। या फिर कई बार ऐसा होता है कि पूरा सेंटेंस लिखा रहता है, एक पार्ट केवल उसका बोल्ड रहता है पूरे सेंटेंस का, और आपसे पूछा जाता है कि ये क्या सही है, अगर सही है तो कोई बात नहीं, छोड़ दीजिए। पांचवा ऑप्शन सही कर दीजिए कि सब करेक्ट है। अगर ये गलत है तो चार ऑप्शंस आपके सामने नीचे रहते हैं, बताइए चारों में से कौन सा सही इसका रिप्लेसमेंट होगा। ओके, तो इस तरीके से करेक्शन के भी क्वेश्चंस आते हैं। इसको कई और तरीकों से भी पूछा जा सकता है, लेकिन उस पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है कि कौन से तरीके से पूछा गया है, क्योंकि जो भी तरीके से पूछा जाएगा उसमें पार्ट ऑफ स्पीच ही आपके काम में आएगी कि आपको पता होना चाहिए नाउन कैसे प्रयोग होता है, प्रोनाउन कैसे प्रयोग होता है, वर्ब कैसे प्रयोग होता है, एडवर्ब कैसे प्रयोग होता है, टेंसेस का जो प्रयोग है वो कैसे होता है। ओके, इसमें साथ में आप टेंस भी जोड़ सकते हैं। Part of speech plus tense का आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए, तो आपका इंग्लिश सेक्शन आपका निकल जाएगा। ओके, क्लोज टेस्ट आपका पूछा जाता है, न्यू पैटर्न ओल्ड पैटर्न दोनों तरह के क्लोज टेस्ट आपके पूछे जाते हैं, लेकिन ये भी आपका ज़्यादातर वोकेबलरी और पार्ट ऑफ स्पीच पे ही आधारित होता है। आपको पता होना चाहिए कहाँ पे क्या लगाना है। जब तक आप पढ़ के क्लोज टेस्ट का जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है उसको समझ नहीं पाते हैं कि उसकी थीम क्या है, कि क्लोज टेस्ट कौन सी टॉपिक पे या क्या सब्जेक्ट है जिस पे आधारित है, अगर आप वो नहीं समझ पाते हैं तो आप इसको नहीं कर पाएंगे। फिर आखिरी आपका वर्ड रीअरेंजमेंट, जो कि अभी हाल ही में देखा जा रहा है कि इसकी शुरुआत हुई है। इसके पाँच नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, कई बार काफ़ी टफ हो जाता है। इसमें आपको वर्ड का रीअरेंजमेंट करना रहता है, तब आपको सही ऑप्शन मिलता है। कई बार हमको समझ में आ जाता है रीअरेंजमेंट, कई बार नहीं आता है। इसी को स्पेलिंग के रूप में भी देखा जाता है कि आपसे एक स्पेलिंग दी जाए दी जाएगी और आपसे पूछा जाता है क्या वो करेक्ट स्पेलिंग है उसकी या फिर उसमें कोई कमी है। अगर कमी है तो उसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या होगी वो आपको बताना रहता है। ओके, तो ऐसे ही आपके टॉपिक्स पूछे जाते हैं। तो वोकेबलरी, पार्ट ऑफ स्पीच और टेंस, इनको आप ध्यान दीजिए। ये तीन टॉपिक्स आपके इंपॉर्टेंट हैं और आप न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू करिए। न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो आपको वोकेबलरी भी अच्छी अच्छी देखने को मिलेगी। वही सारी आपके एग्जाम में कई यहाँ पे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में तीन से चार नंबर की वोकेबलरी डायरेक्ट पूछी जाती है। वोकैब का काम कहाँ पे आता है? रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पढ़ते समय कि आपको समझ में आए कि क्या क्या लिखा हुआ है, उसका मतलब क्या निकलता है। ओके, दूसरा सेंटेंस रीअरेंजमेंट में भी आपका वोकैब काम आता है। Okay, error detection cloze test में भी वोकैब आपका काम आता है। आपको पता होना चाहिए वहाँ पे जो वर्ड लिखा वो उस जगह पे सुटेबल है कि नहीं है। ओके, क्योंकि हर एक वर्ड के कई सारे अर्थ होते हैं। ओके, और कहाँ पे कौन सा प्रयोग करना है ये आपको पता होना चाहिए। तो इसके लिए आप एडिटोरियल पढ़िए, पार्ट ऑफ स्पीच के जो भी रूल्स वगैरह हैं उसको आप अच्छे से देखिए। साथ साथ आप थोड़ा सा टेंस का नॉलेज रखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके कि कौन सी बातें कौन से समय में हो रही हैं। ओके, और ये आप अगर टेंस का नॉलेज आपको नहीं रहेगा अच्छे से तो इसी के साथ साथ आपको पता है कि इंग्लिश लैंग्वेज सिर्फ इतना ही सीमित नहीं है, इसके साथ साथ ऐसे भी आपका एक लिखने को आएगा, उसके साथ साथ एक लेटर भी लिखने को आएगा। ओके, आखिरी में जब ये चार सेक्शन आप मेंस के दे लेंगे तो एक ऐसे और एक लेटर आपको लिखना रहेगा। तो अगर आपका टेंस अच्छा नहीं है तो आप बहुत अच्छे तरीके से ना तो ऐसे लिख पाएंगे ना तो लेटर लिख पाएंगे। ओके, तो इसीलिए आप पार्ट ऑफ स्पीच, वोकेबलरी और टेंस का अच्छा नॉलेज रखिए और एडिटोरियल पढ़ते रहेंगे तो आपको ऐसे में काम करेगा, क्योंकि अगर एडिटोरियल जो भी मतलब ऐसे जो भी आता है वो जो प्रेजेंट सिनेरियोज होते हैं करंट अफेयर के उसी के ऊपर आधारित रहेगा। इंडियन इकोनॉमी पे आ गया या फिर कोरोना वायरस पे आ गया या फिर वैक्सीन पे आ गया, कुछ भी आ गया, तो अगर आप एडिटोरियल पढ़ते रहते हैं तो आपको पता रहता है क्या क्या नया नया डेवलपमेंट हो रहा है, क्या क्या कुछ डेटा उसका आपको पता है, वो सारी चीज़ें आप ऐसे में पुट करते हैं तो आपका जो नंबर है वो इंक्रीज़ होता है। यही बात लेटर राइटिंग के लिए है कि अगर आपको लेटर राइटिंग अच्छे से नहीं आती, आप अच्छे शब्दों का प्रयोग नहीं कर पाते हैं तो बहुत ही अच्छे नंबर आपको नहीं प्राप्त हो पाते हैं। तो आपके लिए इंग्लिश लैंग्वेज काफ़ी यहाँ पे इंटरेस्टिंग होगी अगर आप पढ़ना चाहेंगे तो। अगर आप डरेंगे तो आपको और ये ज़्यादा डराएगी। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं लिखा हुआ है क्या, general economy and banking awareness. के नाम में ही आप समझ सकते हैं आपको क्या पढ़ना है। जनरल अवेयरनेस पढ़ना है। जनरल अवेयरनेस का मतलब क्या होता है कि जो करंट अफेयर्स है, कम से कम पिछले चार महीने का करंट अफेयर आपको पढ़ के रखना है और एग्जाम के एकदम पास तक का करंट अफेयर। मान लीजिए मेंस आपका पड़ता है 24 नवंबर को। ओके, अगर 24 नवंबर को है तो कम से कम आप 14 नवंबर तक का करंट अफेयर्स तो पढ़ के ही रखिए। ओके, इस तक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कई बार होता है कि जो नवंबर के क्वेश्चंस होते हैं वही ज़्यादा आते हैं। पिछले जो चार महीने के करंट अफेयर हैं वो आप पढ़ के रखिए। आपके ज़्यादातर वो करंट अफेयर आते हैं जो आपके बैंक से, इकॉनमी से रिलेटेड होते हैं, यहीं से ज़्यादातर करंट अफेयर्स आते हैं, या फिर स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपके करंट अफेयर्स आते हैं, तो आप पढ़ के रखिए। ओके, इसके बाद आता है बैंकिंग अवेयरनेस। बैंकिंग अवेयरनेस का मतलब क्या है, जो बैंकिंग टर्म्स हैं वो आपसे पूछे जाते हैं, उसके बारे में पूछा जाता है। जैसे आपसे रेपो रेट के बारे में पूछ लिया जा सकता है, रिवर्स रेपो रेट के बारे में पूछा जा सकता है। आपसे पूछा जा सकता है कि अभी जो नए नए प्रावधान आ रहे हैं उसमें क्या है, मॉरेटोरियम पीरियड क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपके आती हैं। ओके, तो बैंकिंग अवेयरनेस आपको पता होना चाहिए। हर एक जो इसका टॉपिक है या फिर इससे रिलेटेड जो भी टर्म्स हैं वो आपको पता होने चाहिए, क्या होता है, कैसे होता है, इसका यूज़ हम कैसे करते हैं, कहाँ पे किसका यूज़ होता है, वो सारी चीज़ें। इसके अलावा हर एक बैंक में क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं, आरबीआई ने क्या क्या नई पॉलिसीज़ लाई हैं, या फिर किसके सीईओ कौन बने हैं, ये सारी चीज़ें भी इसी से रिलेटेड हैं। फिर आता है Static Gk. Static Gk जैसा नाम से ही आपको पता चला है कि जो चीज़ें स्थिर हैं, ओके, उनमें कोई बदलाव नहीं है। जैसे भारत की राजधानी न्यू दिल्ली, इसमें कोई बदलाव नहीं होना है। ओके, इसके अलावा एक हम कह सकते हैं कि उतना स्टैटिक तो नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत Static Gk में आता है, जैसे राज्य के मुख्यमंत्री, राज्यपाल, ये सारी चीज़ें होती हैं, ये भी आपके एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। किसकी राजधानी क्या है ये पूछा जाता है। और राजधानी ज़्यादातर स्टेट्स की ना होकर के जो कंट्रीज़ होती हैं उनके राजधानी के बारे में बात किया जाता है। और वो कंट्रीज़ आपको कैसे पता चलेगा, इतने सारे देश हैं, किसकी किसकी राजधानी आप याद रखेंगे और उसकी मुद्रा याद रखेंगे। आप जो करंट अफेयर आप पढ़ रहे हैं पिछले चार महीनों में, आप देखिए कि कौन से देश हैं जो ज़्यादा हाईलाइट हो रहे हैं, उन पर आप ज़्यादा फोकस रखिए। ओके, अफ्रीका के जो देश हैं उनके ऊपर ज़्यादा फोकस रखिए, जहाँ पे भारत के जो एम्बेसडर हैं वो बन रहे हैं नए नए, उन सब चीज़ों पर फोकस रखेंगे तो आपको वहाँ से वहीं से ज़्यादातर क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा भारत में जो डैम हैं, जो नेशनल पार्क्स हैं, उसके अलावा यूनेस्को हेरिटेज लिस्ट है, क्या नया शामिल हुआ है, ये सारी चीज़ें Static Gk का पार्ट होती हैं, इनको भी आप पढ़ते रहिए, यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। फिर आखिरी में बचता है इकोनॉमिक्स का पार्ट। इकोनॉमिक्स में आपके इकोनॉमिक्स से रिलेटेड जो टॉपिक्स होते हैं वही आपके पूछे जाते हैं, कि आपसे इन्फ्लेशन के बारे में पूछ लिया जाएगा। ऐसे ही जो टॉपिक्स होते हैं इकोनॉमिक्स के, यही आपके पूछे जाते हैं। कई बार किसी की परिभाषा वगैरह पूछ ली जाती है, या फिर दे दिया जाता है कि इसकी ये किसी की परिभाषा है, बताइए किसकी परिभाषा है, तो आप थोड़ा बहुत पढ़े रहेंगे तो आपको आइडिया रहेगा। ग्राफ वगैरह के बारे में पूछ लिया जा सकता है। तो ये आपका जनरल अवेयरनेस का जो टॉपिक है, इन चार सेक्शन में आपको डिवाइड करके रखना है। मोर और लेस अगर आप करंट अफेयर पढ़ते हैं तो ज़्यादातर क्वेश्चन आपके वहीं से पूछे जाते हैं। करंट अफेयर में ही आपका ज़्यादातर बैंकिंग अवेयरनेस आपका आपका कनेक्ट हो जाता है। आप करंट अफेयर को बैंकिंग अवेयरनेस के साथ जोड़ करके रखिए।
मॉनेटरी पॉलिसी आती है आरबीआई की, उसमें देखिए कि अगर आरबीआई ने कितने बेसिस पॉइंट बढ़ाए हैं रिवर्स रेपो रेट के या फिर रेपो रेट के, फिर आप वहाँ से सोचिए कि अच्छा ये क्या होता है, एमसीएलआर क्या होता है, अगर करंट अफेयर में आ रहा है तो आप अगर कनेक्ट करके पढ़ेंगे तो आपका बैंकिंग अवेयरनेस ऐसे ही तैयार होता रहेगा। आप करंट अफेयर से Static Gk पे भी नज़र रख सकते हैं, जैसे यूनेस्को हेरिटेज लिस्ट में भारत में कौन शामिल हुआ है, या फिर भारत के कौन से एम्बेसडर हैं जो कि किसी नए देश में गए हैं, उस देश की राजधानी क्या है, वहाँ की मुद्रा क्या है, भारत का किसके साथ करार हुआ है, किसके साथ समझौता हुआ है, एमओयू हुआ है, उस देश की राजधानी मुद्रा क्या है, वहाँ के प्रधानमंत्री कौन है, कौन से देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं, ये सारी चीज़ें आपको कनेक्ट करके रखनी है। ओके, तो आपको ऐसे ही सारी चीज़ें कनेक्ट करके पढ़ना है। कनेक्ट करके अगर नहीं पढ़ेंगे, करंट अफेयर अलग पढ़ रहे हैं, बैंकिंग अवेयरनेस अलग पढ़ रहे हैं, Static Gk अलग पढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होती। कनेक्ट करके पढ़ेंगे तो आपके लिए ज़्यादा आसान होगा। ओके, तो ये चार टॉपिक्स हैं या फिर आपके चार सब्जेक्ट्स हैं जिनकी आपको तैयारी करनी है। चारों का जो syllabus है मैंने आपको बताया क्या आपको पढ़ना है प्री और मेंस के लिए। और मेंस की अगर आप तैयारी करते हैं तो आप देखेंगे कि प्री की तैयारी अपने आप ही हो जाती है। ओके, तो आप तैयारी अच्छे से करिए। बाकी जो वीडियोज़ हैं वो आपके लिए मैं लेकर के आता रहूँगा हर एक सब्जेक्ट की, उसके आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको अगर इसमें कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका डाउट दूर करने का प्रयास करूंगा। आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए और उन लोगों तक भी इस वीडियो को शेयर करिए जिनको अभी तक ये आइडिया नहीं है कि एग्ज़ाम तो शुरू हो चुके हैं, अब तैयारी कैसे करनी है, क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, उन तक भी आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए अपने दोस्तों तक भी। और आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर एक वीडियो मिलती रहे। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have nice day and bye.